चैनल की सभी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूँ उस काम में लगा की ये ओषडि, और गता रहा हूँ, ये वश्याय हूँ coordinationuti के चैनल रख है इंकी बहुता हूँ Cheese गवार्मी हो गया, सुजाष हो गया, यह संगत है ना, Sexually Transmitted Disease, उनकी भी हो शदे, Naksvamika. और जिन लगजा को कम उबर नोग गलत आरता कर गाती है, हत्तमतिन करते हैं, मास्टरबेशन करते हैं, उनकी भी हो शदे, देना रोल, Sakari, Vitaari, Sanjataari, हैकेथ थे, हस्ता है चिन बहुत पराद है वो सेक्स जो स्पेशलिस्ट है सेक्सलेजिस्ट वो कहते है और इसके पीछे इनका जो थेरी है वो बना विचित्र है उसकी चैचा ना करें तो अच्छा है ये आप इसका ध्यान गटे ये लक्स मामी का जो है न बहुत बिमारियों में आई है काम देखो आपके क्या-क्या लिकाड़ा मने जुलाओ हो गया संदाथ हो गया उसकी अच्छी औरशद है आपको कभी बवासी हो गया मूल गया भगंदर उसकी औरशद है कावे हो जाए पीलिया हो जाए उसकी यही औरशद है शराब कीने वालों को कोई भी रूग हो जाए उसकी यह औरशद है जैसे शराब कीने वालों को खासी हो गई यह देदो बिल्कुल ठीक हो जाए शराब कीने वालों को भूख नहीं लगती यह औरशद देदो भूख लगेगी जोपने लाती है ये अशद दोड़र झोपाएगी कुछ भी रोग हो ब्लसन करने वानों को बैस्षर रिखी करने वाले लोग जो रोग लेके आते हैं खराब खराब उसकी भी जोफ़े जोब किमें जलानी की उमर में गलक्त आगते हैं पाई लेते हैं, उसकी भी यही उशद है और यह उशदी क्या क्या करती है अगर हमको खराब से खराबी बीमारी पोटकी है हार्मिया हार्मिया की भी यही उशदी है यही उशदी है खाली एक साम, एक समय भी लोना शाम को तोगी ये बहुत इफेक्टिव है, ये बहुत कड़क आउशदी है, शाम को ही लोना एक बार तोगी बहुत अच्छी है, खानी प्यारे विंटेगा, और ये आउशदी एक और अब्रूत काम करती है, कल कौन था, जिसको जुकान हुआ था, सोग, तो जिसको भी जुकान हो ज उसकी भी ये उशदी है, शाम को काम करने वाले और दिन को सोने वाले लोगों की भी ये उशदी है, रात को काम करने वाले और दिन को सोने वाले लोगों की भी ये उशदी है, रात को काम करने वाले और दिन को सोने वाले लोगों की भी ये उशदी है, रात को काम करे और द पर यही बिमारी आती है, उनकी भी यही होशब है, जो नाइट शिफ्ट में काम करते हैं, नहीं, काम दुनने ही करना है, रात को सोना, लेगन कोई मजबूरी हो तो रात में भी काम करना है, उसके बाद कोई तकलिफ हो जाए तो उसकी यह ओशब है, और बता ज़ता हूं, कि कि यह शरी शरम नहीं करते हैं, सिर्फ दिमाग से काम करते हैं, उनको कुछ भी हो जाए तो उनकी भी यही होशब है, नाइए हैं, यह कम से कम 48 रोगों ही करती है, लेकिन सभी में ठीक करते हैं, 100 रोग तो बहुत हैं, 118 से जादा हैं, और एक बता बता हूं, लीवर में कै और पित्त की थैली में पत्थर हैं, उनको भी तोड़कर निकालेगी यह होशब ही मदद करती हैं, बरबरिस के जैसा ही, पित्त की थैली में पत्थर हैं, तो उसमें भी यह काम आते हैं, और किसी वेक्ती को एक बार में पोट साफ नहीं होता, बार बार संदार जाना परता उसकी भी यही होशद है और कई लोगों को ऐसा होता है कि एक दिन जुलाब हो गया एक दिन कुष्ट बद्दिता हो गई ऐसा चलता है उनकी भी यही होशद है यह होशद लगवज 45-45 रोग में कामाती है अब आखरी बता देता हूँ कि बुखार आजए सरदी के साथ बुखार जुकाम के साथ बुखार सरदी जुकाम ठोखला बुखार तो भी होशद है इस आखरी से मैंने 40-40 साल पुराने लोग ठीक यह है जो जुकाम से प्यूलित है 40 साल हो गया जुकाम मिटता ने उनका भी मिटा दिया इसने सर्गी सर्गी के साथ ताप ठीक है बच्चों को भी हो यह बड़ा को भी है इस्त्री को भी यह पुरुष को भी है बच्चों को यह औशक देना हो तो एक थेम पानी में डालके चोथाई कब पानी में डालके जो इसमें से दो दो चमज पानी पुलाना बच्चों को बई लोगों को सीदे एक एक थेम जीट पर इडाग लें तो भी उशदी है थंडी लगके कुछ भी लगो तो यह उशदी है थंडी कभी लगके कुछ भी आओ मलेरी आता है उसकी भी यह उशद है ठंदी लगते कुछ भी हो और ऐसे लोगों कि यह फ़क्त अच्छी उशदी है जिनको गर्मी में भी ठंदी लगते है अभी हमको मालम है कि कलग भूप है तो गर्मी यार बड़ी ठंद लग रही है तो इसको यह उशदी को दो दो मिनट में ठंद गायब कर देते सब को चलते ठीक है इतने सारे काम में यह आते बच्चों को पता है एक फिन पानी में दालना चौथाई तब फिर उसमें ऐसे दो दो चलमच पानी पिला देना अब आगे चन कर पोऑ्ड बखने की भी यही ओशदी लेखी लो आप किसी भी काईट से पोऑड बखता है खाना हजम नहीं होता है दाइज decision नहीं होता गैस बन रही है गैस बनने के भी यही ओशदी है इस बखते है ने इस बखता है इसको हम हम्यों सैथी में रामपार अशुदी कहते हैं मुआवना सोलापुर में मिलता है जिए अब आगे चले अब सुन हो अब और बता देता हूँ कि जब शरीर में एक चर्म रोग होता है वो चर्म रोग ऐसा है कि अचानक से सबीरे सबीरे बेखो तो पूरा चर्म लाल लाल हो जाता है और खा जाती है इसमें क्या बोलते हैं इसको कित्ती होना कित्ती बोलते हैं इसकी सबसे अच्छी यह है इसको कित्ती जीप पर प्राना कहीं भी नहीं है जवान पर लेना है कुछ भी हो जाए इसकी बोलते हैं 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 इसकी बोलते है संफर लेकिन अभी आगे बढ़ते हैं अभी क्या रोग है आगे दोखना दोखे दुखने की भी यही ओशड है और दैसे दोखे दुखने की अपने घर में भी ओशड है वो भी लिख लेना ये तो है ही इसके अलावा गाय का जूना तू रात्री को नाथ में डालना एक एक थ आगे दुखने की अपने गर्म वह ना शुन्थी माने अद्रख अद्रख से बनता है तो थोड़ी सी शक्कर इसमें शक्कर हो शबी है तोड़ी शक्कर थोड़ी शक्कर खली शक्कर हो तो बहुत अच्छा नहीं तो ये वाली भी चलेगी और नहीं तो गुर भी चलेगा तो सोट पाउडर थोड़ा ता शक्कर या बुर्ग और थोड़ा ता नमक ये गरम पाने में लिलाकर आप लोग तो जितना भी खराब से खराब दोके दुखना है सिर दर्ग सब खतम कर देते हैं कायम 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 सोट जो है बहुत अच्छी आउशद है सिर दुखने की गरम पाने में सोट डालने का और दालने का पीछे से थोड़ा नमक थोड़ा शक्कर या बुर्ग लाको पी लेका अलावी और पूरा रुदोनों एक गिलाथ पानी सुन ठाजा चंब अच्छ डाली के उबार दिया है उसमें पानी में पहले फिर उस पानी में थोड़ी शक्कर मिलाना या शुगर ये गुर्ग मिलाना और थोड़ा नमक मिला के पीना ये बेके लुखने का बहुत अच्छा है और बाखी के लिए नक्सवा मिका भी है एसिडिटी के लिए सुन्ट बहुत अच्छी आशर है एसिडिटी के लिए जीरा भी बहुत अच्छी आशर है एसिडिटी के लिए जीरा भी बहुत अच्छी आशर है इसा ही पानी में डालते है उबालते है, अलग अलग, एक बार सुन टो, एक बार जीगा, दो बार सुनत लिया दुबादे रिरादी में बड़ एक तिन चार घंटे रहा हो गया सुनत आदा चनमच जादा में गरम करती हो जादा